हेलो एब्रिवन, मन्जिल उन्ही को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है हौसलों से नहीं, पंखों से उगरान होती है आपका भाई, आपका दोस्त, आपका मित्र दोस्त, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही जाते इंपोर्टेंट होने वाली है इसलिए क्योंकि उन लोगों के लिए है, जो लोग कहते हैं कि मेरा एज खतम हो चुका है मेरा एज निकल चुका है, तो दोस्त, मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसे सक्स की कहानी बताने वाला हूँ जिसको जान कर आप लोग चौक जाएंगे कि सकसेज कभी भी, कहीं भी, किसी वक्त इंसान हो सकता है, बस उसका मेहनत और लगन होनी चाहिए एक 52 साल का मैकडॉनल्स के फाउंडन ने कहा था एक 52 साल का मेकडोनल्स के फाउंडल ये इसकी मत करिए कहानी इस वीडियो को इदिना इसकी के लास्ट देखे करें ये 52 साल के मेकडोनल्स के फाउंडल्स ने एक वर्ड बोला था कि आपको यह जानकर चौक जाएंगे कि गली-गली मिल्क सेक बेचने वाला बेक्ती पांच राज पचास देशों में इसके सोल के रेस्टूरेंट और इसके सालीना बैपार बता चाहेंगे चार हजार चार सो कोड़ रूपे हैं में दोस्त सकसेज होने के लिए एज नहीं लगण और मेहनट होनी चाहिए दोस्त इन्हों ने ये वर्ड बोला था और गयम लें वर्ड बाला था हो जीद जिद जो कि हर अंसान के अंदर है चाहे वो पढ़ा लिखाओ बैक्ती हो वो चाहे अनपढ़ हो अगर वो जीद ठान ले तो कभी भी किसी वक्त कुछ भी कर सकता है दोस्त ये महत तो नहीं करता कि आपका अतित्व कितना कटिन था ये महत करता है कि दुबारा आप कहीं भी किसी वक्त कभी किसी टाइम शुरुआत कर सकते हैं एक बात याद रखना चीडियां जब तक जीवित रहती है तब तक कीडे मोकोडों को खाती है वही चीडियां जब एक दिन मर जाती है तो कीडे मोकोडे उसे खाते हैं दोस्त आज काल के लोगों को अगर आप ग्यान दो तो लोग कहेंगे कि ये बहुत बड़ा ग्यानी बन रहा है ग्यान दे रहा है मगर लोगों को यही नहीं पता होता है कि दोस्त अगर मंजिल का रास्ता अगर ना दिखाई दे जाए तो वो फैल हो जा सकते हैं और यही हाल ह आज कल की लोगों को कि वो फैल हो जा रहे हैं दोस्त ऐसे बहुत सारी वीडियो को नोलेज ऐसे बहुत सारा ज्यान आपका भाई आपके लिए लेकर आता रहेगा मेरी इस चैनल पर नए है तो भाई का चैनल अपना समझ के लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूले थैंक जाहिंद नापके लिए शोमाट जाए हैंदी